Rupee पिछले एक साल के अंदर में 10% वीक हो गया। 10% वीक एक रुपी के लिए होना ये बहुत बड़ी बात है। जनरली currency इतना वीक या इतना स्ट्रांग नहीं होता एक साल के अंदर में, बट पिछला एक साल काफ़ी टेस्टिंग रहा है, क्योंकि ओवरऑल ग्लोबली आप देखा जाए तो सारे फाइनेंशियल एसेट्स में वीकनेस आई है और रुपी भी क्योंकि एक अपने आप में फाइनेंशियल एसेट है, चाहे वो currency है, तो उसके अंदर में भी वीकनेस आई है। ना इस कॉन्सेप्ट को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, छोटा सा वीडियो होगा कि रुपी वीकनेस का क्या मतलब है और हमें क्या अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए अगर रुपी वीक है तो। सबसे पहले आप एक बात समझिए, जब हम रुपी कहते हैं तो rupee stand alone doesn't mean anything. Rupee vis-a-vis क्या, तो जब भी हम कॉमन बात करते हैं तो उसको कहते हैं यूएसडी आईएनआर, मतलब rupee versus US dollar weak हुआ है। इस पे दो कंपोनेंट है, यूएस डॉलर और रुपी। यूएस डॉलर के अपने वेरिएबल्स है, रुपी के अपने वेरिएबल्स है। कई बार कॉमन वेरिएबल्स पर भी हम दोनों को कंपेयर करते हैं, जैसे जीडीपी ग्रोथ क्या हो रहा है, इन्फ्लेशन क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट सिचुएशन क्या है। तो जो ज़्यादातर मैक्रो वेरिएबल्स है उससे हम ये दोनों currency को कंपेयर करते हैं। एक्चुअली आप देखा जाए ना, currency क्या है, currency दो कंट्रीज के फाइनेंशियल स्टेटस को या बैलेंस शीट को कंपेयर करती है। बहुत ही पावरफुल इंस्ट्रूमेंट है। एक्चुअली एक प्राइस जो कि दोनों कंट्री को लिटरली एक पैरिटी दे देती है। तो जब हम कहते हैं कि रुपी 79 है वर्सेस वन डॉलर, इसका मतलब US as a country versus India को अगर हम पैरिटी में कंपेयर करें financial situation point of view से, हाँ सोशो पॉलिटिकल नहीं, financial situation point of view से कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट 79 टाइम्स है यूएस इकोनॉमी। तो ये चर्चा चले कभी बाद में करेंगे, बट पॉइंट ये कि जब हम प्रिडिक्शन करने की कोशिश करते हैं या फोरकास्ट करने की कोशिश करते हैं तो हमको फोरकास्ट करना पड़ेगा यूएसडी को भी और हमको फोकस करना पड़ेगा आईएनआर को भी। फ्यूचरिस्टिक इनके सारे वेरिएबल्स को देख के उनको एस्टिमेट करना पड़ेगा और उसके बाद ही हम वो एक मैजिकल नंबर पे ऊपर पाएंगे कि ये 79.85 हो जाएगा कि 79.70 हो जाएगा। तो ये बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट लोग ये फोकस करते हैं, हम और आप ये काम नहीं कर पाएंगे बिकॉज वो सारे इकोनॉमिक वेरिएबल्स को फोकस करना ये अपने आप में एक महाभारत है। अब चलते हैं हिस्टोरिकली लास्ट एक साल में हुआ क्या है, रुपी वीक क्यों हुआ। दो मेजर रीजन है रुपी वीक होने का। पहला, बाहर डॉलर स्ट्रांग हो रहा है। और डॉलर क्यों स्ट्रांग हो रहा है ये मैं बार बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ। डॉलर स्ट्रांग हो रहा है बिकॉज बाहर यूएस का यील्ड कर्व बढ़ रहा है, यूएस में ब्याज दर बढ़ रहे हैं। और आप सोचिए यूएस में अगर ब्याज दर बढ़ेंगे तो जो पैसा यूएस से इंडिया में आया है वो ऑब्वियसली वापस यूएस चला जाएगा, जिसके कारण यूएस डॉलर की डिमांड हो जाएगी, इसलिए डॉलर इंडेक्स बढ़ रहा है। दूसरा रीजन रुपी वीक होने का है, वो है तेल का दाम बढ़ना, क्रूड ऑयल को तेज होना। और क्रूड ऑयल क्यों तेज हो रहा है? ये रशिया यूक्रेन का crisis one of the major reason है कि तेल का दाम बढ़ रहा है। अब ये दोनों आज के रेट में इंटैक्ट है, तो चांसेस है कि Rupee यहाँ से वीक ही रहेगा। और अगर आप मल्टी एसेट ट्रेडर है या मल्टी एसेट को फॉलो करते हैं, जो कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप मल्टी एसेट ट्रेडर बनिए, तो ये Rupee का वीकनेस एक्चुअली में आपने यूटिलाइज किया होगा मार्केट में ट्रेड करने के लिए और पैसा बनाने के लिए। और अगर आपको ये आता नहीं है तो हमारे पास multi asset trading mentorship program है, इसको आप देख सकते हैं। उससे आपको 360 डिग्री मार्केट का अंडरस्टैंडिंग मिल जाता है और आप सारे एसेट्स में trading अपॉर्चुनिटीज को ढूंढ पाते हैं। चलिए अब क्या होगा मार्केट में, इस पे बात करते हैं। तो ये Rupee का चार्ट है, डॉलर इंडेक्स के साथ मैंने प्लॉट किया है। तो अगर आप चार्ट देखोगे ना तो लगेगा कि सर ये तो बहुत ही ऑब्वियस सा बात है, ये तो होना ही था, Rupee बहुत दिन से पेंडिंग था ये वीक होना, तो आज की रेट में ये 79.33 हो गया है। और आप देखिए ये मूवमेंट कितना प्यारा मूवमेंट था, ये वीकली चार्ट है और जैसे जैसे डॉलर वीक हुआ है वैसे वैसे Rupee वीक हुआ है। एक, एक बात आप ऑब्जर्व कीजिएगा, अगर डॉलर इंडेक्स स्ट्रांग होता है तो ज़रूरी नहीं है कि Rupee बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। एज प्रिंसिपली Rupee और डॉलर में हमेशा वीकनेस ही रहेगा प्रिंसिपली। क्यों? क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल है दोनों कंट्री में, उसमें हमेशा ये दिखेगा कि Rupee को वीक ही होना है और डॉलर का डिमांड, because dollar का इंटरेस्ट रेट्स कम होता है, इंडिया का इंटरेस्ट रेट्स हाई होता है, तो डॉलर में लोग लेते हैं और इंडिया में डालते हैं, तो demand of dollar will always be higher than the demand of rupee. तो ये बात ध्यान रखिएगा कि ये जो यूएसडी आईएनआर है ये वीकिश ही रहेगा, लॉन्ग टर्म ट्रेंड उसका वही है। खाली क्या होता है, कभी-कभी एक बार स्ट्रेंथ आ जाती है जब वहां डॉलर वीक हो जाता है, बट जो मैग्नीट्यूड ऑफ स्ट्रेंथ है वो कभी भी मैग्नीट्यूड ऑफ डॉलर वीकनेस के साथ में मैच नहीं करता। तो principally it's a weak currency, it will always remain weak. So अभी क्या लग रहा है, अभी यहां से मुझे लग रहा है कि ये जो ट्रेंड लाइन ऊपर में है इसका रेजिस्टेंस है मोटा मोटी 79, 90, 80 के आसपास। तो मुझे लगता है Rupee अब जब तक डॉलर इंडेक्स स्ट्रांग है, Rupee 80 तक जाके फिर वहां पे हो सकता है कि एक पीरियड ऑफ कंसोलिडेशन आए, एक रेजिस्टेंस आए, और ये रेजिस्टेंस टिपिकली कौन क्रिएट करता है, ये आरबीआई क्रिएट करता है। अब आरबीआई का इसमें क्या रोल है, देखिए currency regime in India is a dirty regime. Dirty regime का मतलब गंदा रिजीम नहीं, डर्टी मतलब इसमें it's a controlled regime, 100% RBI control नहीं करता है, but RBI open market operation करता है ताकि Rupee का जो हाई वॉलेटिलिटी है उसको कंट्रोल कर सके। और वो कैसे करेगा, अगर Rupee वीक हो रहा है तो आरबीआई आएगा और डॉलर बेचना चालू कर देगा ताकि ये वीकनेस थोड़ा सा रुक जाए। फिर भी Rupee वीक हो रहा तब यहां पर आएगा और डॉलर बेचना चालू कर देगा। और ये डॉलर कहां से बेचता है आरबीआई? डॉलर बेचता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से। और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कहां से बना इंडिया में? हम जो इतना एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इतनी कमाई कर रहे हैं, फाइनली हमारा बैलेंस शीट कंट्री का ठीक कैसे है वो रिफ्लेक्ट करता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। तो आरबीआई ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू कोशिश करता है कि Rupee की वोलेटिलिटी को मैं कंट्रोल्ड रखूं। आरबीआई ये नहीं कर चाहता है कि Rupee 82 नहीं जाए, उससे आरबीआई को क्या मतलब है? अगर इकोनॉमिक सिचुएशन ऐसी है कि जिसके कारण Rupee वीक होगा तो आरबीआई उसमें कुछ नहीं कर सकता, बट हाँ वॉलेटिलिटी को कंट्रोल करना ये आरबीआई की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो वो ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू करता है।
अब हम एज एन Investors अगर हमको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है तो हम कैसे अपॉर्चुनिटी ढूंढे? तो पहले मैं Traders की बात करता हूँ। सो Traders, अगर आपको Rupee के इस तरह के वॉलेटिलिटी, इस तरह के वर्किंग में अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है तो ट्रेड करिए। एक्सचेंज के अंदर में सेगमेंट है, currency सेगमेंट, जहां पर बहुत छोटे मार्जिन के अंदर में आप मार्केट में ट्रेड करके पैसा बना सकते हैं। और अगर आपको नहीं आता है तो Multi-asset Trading Mentorship Program ज्वाइन कीजिए, आपको बहुत फायदा होगा इससे। और अगर आप सपोज वो नहीं ज्वाइन कर सकते हैं तो कोई बात नहीं है, हमारा stockedge सोशल के अंदर में, StocEdge Club में रहा था, हमने currency और कमोडिटी पे भी अलग रूम बना रखा है जहां पर कांस्टेंट बेसिस पे हमारी चर्चा चलती है कि currency में अभी क्या अपॉर्चुनिटी है, किस currency में क्या अपॉर्चुनिटी है, और उसको पूरा मॉडरेट करते हैं हमारे एक्सपर्ट्स जो currency के अंदर में एक्टिवली इन्वॉल्व है। तो या तो आप मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन करिए या StocEdge Club का पार्ट बन जाइए। दूसरा, अगर आपको इन्वेस्टमेंट आइडियाज ढूंढना है अराउंड Rupee वीकनेस, तो आप एक काम कीजिए, stockedge के अंदर में जाके यहां पर आपको इन्वेस्टमेंट थीम्स मिलेंगे, यहां सर्च करिए Rupee और यहां लिखेगा आपको Rupee वीकनेस। Rupee वीकनेस का मतलब क्या हुआ, जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स है उनको बहुत बेनिफिट मिलेगा बिकॉज उनका रियलाइजेशन बढ़ेगा। तो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड में कौन-कौन आ गए, आईटी है, केमिकल है, ऑटो एंसिलरीज है, कुछ हद तक कैपिटल गुड्स भी है थोड़े-थोड़े। तो वो सारे कंपनी जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड है जिसको बेनिफिट मिलेगा अगर Rupee वीक होता है, कुछ हमने यहाँ पेन डाउन कर रखा है जैसे tcs, infosys, HCL, wipro, tech mahindra, divis lab, mindtree, balkrishna industries, कुछ हमने पेन डाउन कर रखा है। कुछ ऑब्वियसली आप अपना फॉलो ऑन करके होमवर्क करके बताइए कि कौन-कौन से वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज है जिनको बहुत बेनिफिट होगा अगर Rupee वीक होगा तो। उसमें भी मैं आपको एक कैविएट देता हूं कि अगर Rupee वीक होगा तो ऐसा नहीं हो सकता कि मार्केट बहुत स्ट्रांग होगा। तो ये सारे stocks में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो इनको छोटा स्विंग के लिए खेलेगा या बहुत ही लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का माइंडसेट से रखेगा, बिकॉज वीक होगा Rupee तो लंबी अवधि के लिए रहेगा वीकनेस। ऐसा नहीं है कि Rupee अभी 79 हुआ और फिर फटाक करके 77 हो जाएगा, ऐसा होने का पॉसिबिलिटीज कम है अनटिल एज डॉलर वहां पे वीक होना चालू हो जाए, जिसकी अगेन पॉसिबिलिटी मुझे कम लग रही है। तो अगर आप अपना इन्वेस्टमेंट बास्केट क्रिएट करना चाह रहे हैं, पोर्टफोलियो बिल्ड करना चाह रहे हैं, then I think adding export oriented stocks as part of your investment theme is not a bad idea. I hope, uh, this was useful video and I hope you got a perspective of Rupee. तो ट्रेड करना चालू करिए, Rupee को फॉलो करना चालू करिए, और नहीं आता है तो हम तो हैं, हम आपको सिखाएंगे वो। एंड, um, अगर आपको नहीं सीखना है और आपको रेडीमेड आउटपुट चाहिए तो stockedge के अंदर में ये थीम है जहां पर आपको रेडीमेड आउटपुट मिल जाएगा। Thank you so much, please take care of yourself, bye bye.